हेलो गाइस गाइस अगर आप अपनी वेबसाइट का traffic इंक्रीज करना चाहते हो, वो भी कुछ मंथ्स के अंदर, तो आज मैं आप लोगों को अपना एक वर्किंग मेथड शेयर करूंगा आप लोगों के साथ, जिसे अगर आप यूज़ करते हो, ओके, तो आपका जो traffic है जो आपको अभी इस टाइम पे मिल रहा है वो traffic आप डबल या फिर ट्रिपल कर सकते हो। और इसमें सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट होता है कीवर्ड का। अगर आप अपना कीवर्ड सही से सेलेक्ट कर रहे हो, traffic वाला कीवर्ड है जिस पे कीवर्ड इंटेंट अच्छा है, तो आप अपना traffic डबल ट्रिपल क्या और भी ज़्यादा कर सकते हो। तो आज मैं आप लोगों को पूरा स्ट्रैटेजी शेयर करूंगा कि कैसे एक कीवर्ड को पिक करके उसको कुछ स्ट्रैटेजी को यूज़ करके उसे रैंक कराया जाता है और अपना traffic बढ़ाया जाता है। जनरली आप लोगों को मालूम होगा, मैं अगर traffic वाली कोई वीडियो बनाता हूँ तो उसमें मैं कोई इधर उधर के मेथड या फिर मैं कोई बॉट traffic वाले सोर्सेज नहीं बताता हूँ कि जहाँ पर आप जाओ अपना यूआरएल सबमिट करो, आपके traffic मतलब आपका जो वेबसाइट है उस पर बॉट का traffic आएगा जो कि एनालिटिक्स में एक बार शो कर जाएगा और ना ही उससे आपकी कोई अर्निंग होगी और ना ही कोई आपको फ़र्क पड़ेगा आपके blog पे। ओके, तो ऐसा मैं traffic वाला कोई भी वीडियो नहीं बनाता हूँ, क्योंकि मैं अपनी ऑडियंस को क्वालिटी वाली वीडियो देता हूँ जिसमें मैं जेन्युइन मेथड बताता हूँ जिन्हें मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ। ओके, तो अभी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप चीज़ें बताऊंगा जिससे आप पर्सनली यूज़ करो और एक मंथ के बाद आप देखना आपका जो traffic है वो खुद ही इम्प्रूव हो जाएगा। और उसके बाद आप आकर के मुझे इस वीडियो पे कमेंट करके बताना कि जो मेथड मैंने इस वीडियो में बताए थे वो वर्क कर रहे हैं या फिर नहीं वर्क कर रहे हैं, क्योंकि जनरली इससे मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ और ये बिल्कुल जेन्युइन मेथड है। ओके, तो चलिए जानते हैं कौन से वो मेथड है जिससे आप अपनी वेबसाइट का traffic इंक्रीज कर सकते हो और अपनी वेबसाइट की इनकम भी इंक्रीज कर सकते हो। ओके, अब सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और बहुत लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो तो भाई प्लीज़ रिक्वेस्ट है, इतनी मेहनत से वीडियो बनाता हूँ, टॉपिक शेयर करता हूँ। अभी आपने देखा एम पी एन आर सी के ऊपर कितना अच्छा रिस्पॉन्स रहा, ठीक है। एम पी एन आर सी के एडमिन, आप लोग खुद सोचो कि एम पी एन आर सी के जो एडमिन है उन्होंने खुद कमेंट किया मेरे वीडियो पे, काफ़ी मेरी उनसे मतलब बात भी हुई, इंटरव्यू के लिए मैंने उनसे बोला था लेकिन उन्होंने मना कर दिया था। उन्होंने कहा था कि मैं अभी इतना रिवील नहीं करना चाहता हूँ, वरना मैं एक इंटरव्यू वाली वीडियो भी लेकर के आता है। टेक्निकल रिपुन जानते होंगे, उन्होंने इंटरव्यू लिया है लेकिन मैंने भी उनको पूछा था लेकिन उन्होंने मना कर दिया। ओके, बट चलो कोई नहीं, अभी कोई मेरा इतना बड़ा चैनल भी नहीं हुआ है और इतनी मेरी कोई पहचान भी नहीं है, लेकिन हाँ आने वाले टाइम में हो सकता है कि मैं और भी इंटरव्यू लेकर आऊँ, लोगों के साथ इंटरव्यू करूँ, उनकी स्ट्रैटेजी आप लोगों तक लेकर आऊँ। तो बस सपोर्ट करते रहो, मेरी मेहनत पूरी है, आप लोग भी सपोर्ट करो मेरी इस चैनल की ग्रोथ को इंक्रीज करने में। ओके, अब चलिए आप लोगों को वर्किंग मेथड बताता हूँ कि कैसे आप अपना traffic इंक्रीज करोगे। जनरली यहाँ पर आप देख सकते हो ये एक मेरी साइट है, ओके, इसका पूरा स्टैट है। अब ये एक शायरी वेबसाइट है, तो यहाँ पर आप ये देखो मेरे काफ़ी कीवर्ड्स रैंक कर रहे हैं और उनसे मुझे traffic आ रहा है, लेकिन ये जो traffic है इनसे मुझे कोई इतना खास इम्पैक्ट नहीं पड़ रहा है, क्योंकि डेली का 20, 30, 40, 50 traffic का कोई मतलब नहीं होता। जब तक डेली का 1000 2000 traffic ना आए तब तक 1 से 2 डॉलर भी नहीं बनता। और शायरी वाली नीच में तो आपको मालूम है सीपीसी कितनी लो रहती है, इसलिए मैं शा-, शायरी पे काम नहीं करता, लेकिन चलो मैंने एक ब्लॉग बना लिया था, ओके, काफ़ी मेरा मन था, तो अब काम चालू कर दिया है तो बीच में छोड़ के हटना भी मेरी एक तरीके से बेवकूफ़ी होगी, ओके। तो इसलिए मैंने क्या सोचा कि चलो अभी तक क्या था, जो स्ट्रैटेजी मैं यूज़ करता था, तो पहले तो मैं इस पे सारे लो कंपटीशन वाले कीवर्ड को टारगेट कर रहा था, लेकिन जब उन पे मैं रैंक करने लगा और उनसे मैंने जो traffic गेन किया उससे मैंने देखा कि कोई खास इम्पैक्ट नहीं है। तो अब मैंने एक न्यू स्ट्रैटेजी निकाली है जिससे मैं अपनी वेबसाइट पे कम से कम आर्टिकल में ज़्यादा से ज़्यादा traffic लाऊंगा। अब वो कौन सा मेथड है, मतलब कौन सा ऐसा ट्रिक है जिससे कम से कम traffic में ज़्यादा से ज़्यादा traffic लाया जा सकता है, तो वो मैं आपको बताता हूँ। जनरली यहाँ पर आप देख सकते हो इस साइट पे मैंने हंड्रेड प्लस आर्टिकल पब्लिश कर रखे हैं, ओके। अब ये न्यू साइट है, अभी इसको फोर या फिफ्थ मतलब फोर या फाइव मंथ हुए होंगे, ओके। तो अभी जो भी traffic आ रहा है वो एक हिसाब से सही है, काफ़ी अच्छी परफॉर्म भी कर रही है साइट, ओके। लेकिन जो traffic मुझे मिल रहा है वो traffic इतना खास नहीं है। अब अपना अगर मुझे traffic इंक्रीज करना है तो मैं क्या करूंगा, तो जनरली यहाँ पर देख सकते हो मेरी वेबसाइट में मैंने केवल एक ही आर्टिकल नहीं लिखे, मैंने हंड्रेड प्लस आर्टिकल लिखे हैं। तो उन हंड्रेड प्लस आर्टिकल में से कोई ना कोई एक ऐसा आर्टिकल होगा जिन पे काफ़ी अच्छा traffic है। अब यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी सारे ऐसे भी आर्टिकल्स हैं जिन पे अच्छी खासी वॉल्यूम है, किसी पे अट्ठाईस सौ की है, किसी पे पच्चीस सौ की है। अब देखो चाय, चाय शायरी पे अट्ठारह सौ का traffic है। अब अगर मैं इसका स्टैट चेक करूं चाय शायरी का, ठीक है, चाय शायरी का अगर मैं स्टैट चेक करूं कि क्या इसका कीवर्ड इंटेंट है, अगर मैं इस पर रैंक करता हूं फर्स्ट पेज पे और मैं अपनी स्ट्रेटेजी को यूज़ करके फर्स्ट पोजीशन पे अगर आ जाता हूं, तो क्या मुझे यहाँ से उतना traffic मिल जाएगा जितना मैं मतलब जितना मैं सेटिस्फाई हो जाऊं, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हो इसका कीवर्ड इंटेंट काफ़ी अच्छा है, 1.9K का traffic इस पे कीवर्ड पे आ रहा है और इसका कीवर्ड इंटेंट 1.6 है। अब अगर मैं चेक करूं उन ब्लॉग्स को जो इस पे रैंक कर रहे हैं, तो आप देख सकते हो उनको 600 प्लस मतलब 600 प्लस का traffic मिल रहा है। तो एक तरीके से सही है, लेकिन इतना भी नहीं है, ठीक है। तो अब अगर हम चाहें इस कीवर्ड पे रैंक कराना अपने आर्टिकल को, तो हम रैंक करा करके अपना जो traffic है, जो मुझे अभी 50-60 का traffic मिल रहा है, उसे हम इजीली पर मंथ जो है 500 या फिर 1000 तक पहुंचा सकते हैं। अब वो मुझे कैसे करना है वो मैं आपको बता दूं। जनरली मैं क्या करूंगा, जैसे ये आर्टिकल मेरी वेबसाइट का है, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, जैसे मेरा आर्टिकल है तो इस आर्टिकल को तो मैंने पहले लिख लिया, इसका अच्छे से एसईओ करूंगा, on page SEO. On page SEO में क्या है, आप लोग अपने आर्टिकल में जो भी आपका टारगेटेड कीवर्ड है उसको सही से प्लेस करिए, अपने आर्टिकल की जो डिज़ाइन है उसे सही करिए, ऐसा आर्टिकल लिखिए जिसमें गूगल बॉट को पता चल जाए कि आप किस कीवर्ड को टारगेट करना चाहते हो। अच्छी अच्छी इमेजेस दो, अच्छी वीडियो दो, जगह जगह पर अपने कीवर्ड को प्लेस करो, मतलब हेडिंग्स दो। ओके, ये सब ऑन पेज एसईओ है जिसके ऊपर मैं काफ़ी वीडियो बना चुका हूँ। तो जब ये चीज़ें मैं कर लूँगा तो मेरा जो आर्टिकल है वो ऑटोमेटिकली सेकंड या थर्ड पेज पे आ जाएगा। अब जब ये आर्टिकल मेरा सेकंड या थर्ड पेज पे आ जाएगा, उसके बाद असली गेम चालू होगा। असली गेम चालू होगा रैंकिंग का। अब मुझे सेकंड थर्ड पेज की इस आर्टिकल को फर्स्ट पेज पे फर्स्ट पोजीशन या फिर टॉप फाइव पोजीशन में भी किसी भी जगह लेकर आना है। तो उसके लिए मुझे क्या करना है, तो देखो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो भी मेथड मैं बात करता हूँ, जो भी मतलब ट्रिक मैं यूज़ करता हूँ अपने आर्टिकल में, वो सभी ट्रिक बैकलिंक के ऊपर होती हैं। जनरली मेरे पास कोई ऐसा अलग सोर्स नहीं है या फिर मैं कोई भी ऐसे सोर्स आप लोगों के साथ शेयर नहीं करूंगा जिसमें आपको बहुत traffic मिले, जिससे आपका traffic ऑटोमेटिकली हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार तक पहुंच जाएगा, लेकिन उससे ना आपकी अर्निंग होगी और ना ही आपको कोई इम्पैक्ट पड़ेगा। मैं क्या करूंगा, अपने इस आर्टिकल के लिए बैकलिंक्स बनाऊंगा। और बैकलिंक्स आपको मालूम है, मैं हमेशा बोलता हूं कि बैकलिंक केवल वही बनाओ जो क्वालिटी बैकलिंक्स है। कल की वीडियो आपने देखी होगी तो मैंने बताया था कि क्वालिटी बैकलिंक और क्वांटिटी बैकलिंक में क्या डिफरेंट, मतलब क्या डिफरेंस है, और क्वांटिटी बैकलिंक में क्या इंपैक्ट पड़ता है और क्वालिटी बैकलिंक में क्या इंपैक्ट पड़ता है। तो मैं क्या करूंगा, अपने इस आर्टिकल के लिए क्वालिटी बैकलिंक बनाऊंगा। क्वालिटी बैकलिंक कैसे बनाऊंगा, तो ये जितने भी टॉप टेन ब्लॉग हैं जो नंबर वन पे रैंक कर रहे हैं, इनको मैं मेल करूंगा, इनसे बैकलिंक लूंगा। अगर ये लोग बैकलिंक दे देते हैं मुझे तो मेरे लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, मेरा आर्टिकल जो है वो ईजिली रैंक कर जाएगा और फर्स्ट पेज पे आ जाएगा। अगर यहाँ पर नंबर वन वेबसाइट पे जीरो बैकलिंक है, तो अगर मैं तीन या चार या फिर पांच बैकलिंक बना दूं इन फर्स्ट पेज और सेकंड पेज के जितने भी ब्लॉग है उनसे अगर टोटल मैं पांच बैकलिंक ले लेता हूँ तो ईजिली मैं फर्स्ट पेज पे रैंक कर जाऊँगा, क्योंकि मेरी वेबसाइट न्यू है, अथॉरिटी कम है, लेकिन डी ए पी ए तब भी काफ़ी इंक्रीज हो चुका है बैकलिंक की हेल्प से। तो इतना इम्पैक्ट तो नहीं पड़ेगा, इतनी बैकलिंक की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, अगर मैं अपनी जो रैंकिंग है वो फिक्स करना चाहता हूँ तो मैं अगर चार या पांच बैकलिंक ले लेता हूँ फर्स्ट या सेकंड पेज के इन सारे ब्लॉग से, ठीक है, इनको मेल करके, इनको कुछ पैसे दे करके, तो मेरा आर्टिकल एक से दो वीक के अंदर ऑटोमेटिकली फर्स्ट पेज पे टॉप फाइव पे किसी ना किसी पोजीशन पे आ जाएगा। ओके, और वहाँ पर जब वो आ जाएगा तो वहाँ से मुझे काफ़ी अच्छा traffic मिलने लगेगा और मेरा जो traffic है वो ऑटोमेटिकली जो डाउन था वो इंक्रीज हो जाएगा। तो इससे आप आइडिया लगा सकते हो कि अगर एक आर्टिकल से अपनी जो आपने आर्टिकल लिखा है जिसपे कीवर्ड पे मतलब काफ़ी अच्छा traffic है, काफ़ी अच्छा कीवर्ड इंटेंट है, और कुछ बैकलिंक की हेल्प से अगर आप अपने कीवर्ड को रैंक करा करके traffic इंक्रीज कर सकते हो, तो इसी तरह अगर आप मंथ में पाँच से छः ऐसे कीवर्ड पकड़ो जिन पे काफ़ी अच्छा traffic है, काफ़ी अच्छा कीवर्ड इंटेंट है और जिसे आप इजीली रैंक करा सकते हो, और अगर आप उन्हीं कीवर्ड्स को टारगेट करके रैंक कराओ तो आप इजीली अपना traffic इंक्रीज कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने एक पूरी लिस्ट बना रखी है कि आने वाले टाइम में मुझे इस पे कौन कौन से आर्टिकल पे काम करना है, क्योंकि जितने भी लो कंपटीशन वाले कीवर्ड्स थे मैंने काम कर लिया है, उन पे लो traffic है तो उन पे तो मैं इजीली रैंक कर जाऊंगा। लेकिन अब बारी है उन कीवर्ड्स को टारगेट करने की जिन पे एक अच्छा traffic है, क्योंकि मुझे traffic चाहिए। मैं 100-200 के traffic के लिए तो नहीं बैठा हूँ, मुझे कम समय में अच्छा traffic चाहिए, अच्छी इनकम चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, जितने भी ये कीवर्ड्स मैंने निकाले हैं इन सब पे काफ़ी अच्छा traffic है, इन सब पे आर्टिकल लिखूंगा। आने वाले एक से दो मंथ पे सभी कीवर्ड्स रैंक कर जाएंगे सेकंड थर्ड पेज पे। बाद में एक एक करके पाँच पाँच कीवर्ड या फिर छः छः कीवर्ड को एक एक मंथ में पकड़ूंगा, लाइन से रैंक कराऊंगा और जैसे जैसे ये रैंक करेगा मेरा traffic ऑटोमेटिकली ईजिली हंड्रेड के के पार निकल जाएगा। ओके, तो यही पूरी स्ट्रैटेजी है, आप भी यूज़ करो। यहाँ पर आप देख सकते हो ये कीवर्ड्स रैंक है, लेकिन traffic आपका तभी इंक्रीज होता है जब आपके कीवर्ड्स की रैंकिंग इंप्रूव होगी। और गूगल कभी भी आपकी कीवर्ड की रैंकिंग जल्दी इंक्रीज नहीं करता जब तक आप खुद से कोशिश नहीं करते हो। आप जब तक उस पर फोर्स नहीं करोगे, जब तक बैकलिंक नहीं बनाओगे, जब तक बाकी चीज़ें खुद करोगे नहीं, तब तक वो आपके traffic को इंक्रीज नहीं करेगा। तो आप लोग इस इस स्ट्रैटेजी को यूज़ करो, अपने कीवर्ड्स की लिस्ट बनाओ, उन पे बैकलिंक्स बनाओ, उनको रैंक कराओ, उनका अच्छे से ऑन पेज एसईओ करो। और एक मंथ पे पांच कीवर्ड भी अगर रैंक कराने में आप सक्सेसफुल हो जाते हो तो याद रखना आपका जो traffic आज सौ का है वो आप हज़ार दो हज़ार में चेंज कर सकते हो केवल एक मंथ के अंदर। ओके, और ये वर्किंग मेथड है, कोई बॉट वाले traffic और इधर वाले इधर उधर के सोर्सेस पे मत जाओ, अपने वर्किंग मेथड पे काम करो, ठीक है। जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ उससे फॉलो करो और फिर देखो एक अच्छा सा रिजल्ट। ओके, तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही, गुड बाय।